हे गाइस, आप सभी का welcome है मेरे चैनल पे और I hope आप सभी ठीक होंगे। तो फिर गाइस आज हम देखने वाले हैं BSc third year botany second paper का सेकंड यूनिट। इससे पहले जो है मैंने बॉटनी फर्स्ट पेपर का सारे यूनिट जो है लगभग बता दिया है। तो फिर चैनल एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा, प्लेलिस्ट वगैरह बन गया है आप लोगों की सुविधा के लिए, एक बार ज़रूर चेक करेंगे, है ना। तो फिर आज हम देखने वाले हैं गाइस सेकेंड यूनिट से dna_ki_sanrachna, structures of DNA, sorry structure of DNA. ये जो है बीएससी थर्ड ईयर में तो है ही, इसके अलावा सेकेंड ईयर फर्स्ट ईयर में भी जो है आपको देखने को मिलेगा, है ना। जूलॉजी नहीं तो फिर बॉटनी, बॉटनी नहीं तो फिर जूलॉजी आपको कहीं ना कहीं मिलेगा। साथ ही ये ट्वेल्थ में भी है, तो फिर तीनों चारों क्लास के लिए जो है ये हेल्पफुल हो सकता है ना। तो फिर चलिए गाइस हम dna_की संरचना देखने वाले हैं, उसके बारे में हम क्या-क्या लिखेंगे एग्जाम में वो हम देख लेते हैं। तो फिर सिनॉप्सिस सबसे पहले लिखेंगे। तो फिर सबसे पहला हम देखेंगे न्यूक्लिक एसिड, है ना, न्यूक्लिक अम्ल, नाभिकीय अम्ल जिसे हम कहते हैं। फिर देखेंगे structure_of_dna, DNA की जो संरचना है वो हम देखेंगे, टाइप्स ऑफ DNA, फिर फंक्शन ऑफ DNA, ठीक है गाइस। DNA का प्रकार है वो हम देखेंगे, फिर DNA, DNA का जो कार्य है वो भी जो है हम देखने वाले हैं। तो फिर चलिए गाइस बिना स्किप के वीडियो पे बने रहिए, देखते हैं आज का हमारा टॉपिक। तो फिर देखते हैं guys nucleic acid. Nucleic acid की खोज फ्रेडरिक मिस्चर ने 1869 में किया था, ठीक है गाइस। जो न्यूक्लिक न्यूक्लिक अम्ल का जो खोज है उसे जो है फ्रेडरिक मिस्चर ने किया था सन अठारह सौ उनहत्तर में, ठीक है। तथा न्यूक्लिन नाम दिया और इसका जो प्रारंभिक नाम था गाइस वो है न्यूक्लिन, ठीक है। Nucleic acid carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus से बने न्यूक्लियोटाइड्स के बहुलक होते हैं, ठीक है गाइस। आप लोगों को पता है कि छोटे-छोटे एकलक मिलकर के जो है बहुलक का निर्माण करते हैं ना। तो फिर यहाँ पर एकलक क्या है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ये सभी है ना, और ये सभी मिलकर के जो है न्यूक्लियोटाइड्स के बहुलक बनाते हैं, जो कि जीवों के अनुवांशिक लक्षणों एवं उसके पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरण पर नियंत्रण रखते हैं, ठीक है। इस क्या कई बार क्या होता है, जो बच्चे होते हैं वो अपने माता या फिर पिता के समान है ना, या फिर अपने दादा दादी के समान होते हैं। तो फिर उसमें क्या होता है, जो माता पिता के जो लक्षण है वो बच्चे में आ जाता है ना। तो फिर वही लिखा है, जो कि जीवों के अनुवांशिक लक्षणों एवं उसके पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरण पर नियंत्रण रखते हैं, ठीक है। इन्हें पेंटोज शर्करा की प्रकृति के आधार पर दो प्रकारों में बांटा जाता है। अब कौन-कौन से प्रकार में बांटा जाता है वो हम देख लेते हैं। यदि राइबोज शर्करा होता है तब उस न्यूक्लिक अम्ल को तब उस न्यूक्लिक अम्ल को राइबोज न्यूक्लिक एसिड या फिर राइबोन्यूक्लिक अम्ल जो है कहते हैं, अर्थात आरएनए, ठीक है। तथा डीऑक्सीराइबोज शर्करा होने पर डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड यानी कि DNA कहते हैं।
ठीक है, इस आप लोगों ने नाइन्थ टेंथ या फिर इलेवेंथ ट्वेल्थ में भी DNA आरएनए में अंतर पढ़ा होगा, है ना। तो फिर आरएनए में हम क्या लिखते थे, उसमें जो है राइबोस शर्करा होता है, और DNA में क्या लिखते थे, इसमें डीऑक्सी राइबोस शर्करा होता है, है ना। तो फिर ये जो है शर्करा शर्करा के आधार पर है ना, इसको DNA और आरएनए में बांटा जाता है, ठीक है। तो फिर ये हो गया इस न्यूक्लिक एसिड। I hope आप लोगों को समझ आया होगा। अब चलिए dna की संरचना देख लेते हैं। चलिए सेकंड देखते हैं गाइस, dna की संरचना, structure_of_dna है ना। विल्किंस द्वारा प्रस्तुत dna के रासायनिक संगठन की जानकारी के आधार पर वाटसन एंड क्रिक ने 1953 में dna के आणविक संरचना को स्पष्ट करने के लिए द्विसूत्री helix model, double stranded helix model प्रस्तुत किया, ठीक है गाइस। सबसे पहले तो जो dna का जो रासायनिक संगठन है, है ना, उसके बारे में जो है विल्किंस ने दिया था। फिर विल्किंस द्वारा बताए जानकारी के आधार पर जो है वाटसन एवं क्रिक ने जो है dna का जो अभी हम जो dna का संरचना पढ़ते हैं, है ना, dna की जो हम संरचना पढ़ते हैं वो जो है वाटसन एवं क्रिक ने बनाया। लेकिन जो विल्किंस ने बताया था कि इस प्रकार से होता है dna का रासायनिक संगठन, है ना, उसके आधार पर जो है वाटसन एवं क्रिक ने जो dna का मॉडल है वो बनाया है और उसी मॉडल को जो है आज हम अध्ययन करते हैं, ठीक है। इस कार्य के लिए तीनों को एक साथ नाइनटीन सिक्सटी टू में जो है नोबेल प्राइज़ से सम्मानित किया गया था, ठीक है। उनको जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया था उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है। dna की स्ट्रक्चर से संबंधित मुख्य बातें इस प्रकार हैं। अब dna की जो संरचना है उसमें कौन-कौन से मुख्य बातें हैं वो हम देखते हैं, ठीक है। तो फिर पहले तो हम dna का स्ट्रक्चर देख लेते हैं, उसके बाद जो है हम नोट्स की ओर आएंगे। तो फिर ये देखिए गाइस, ये जो है ये डबल है, है ना, और ये जो है स्ट्रैंडेड है, इसी वजह से इसको जो है डबल स्ट्रैंडेड हेलिक्स यानी कि ये मुड़ा हुआ है, इसी वजह से डबल स्ट्रैंडेड हेलिक्स मॉडल जो है कहते हैं, ठीक है। ये देखिए इस प्रकार से घुमावदार स्प्रिंग की तरह है और ये दो स्ट्रैंड पर टिका हुआ है, इसी वजह से इसको double stranded helix model helix model जो है कहते हैं, ठीक है। इसमें क्या क्या होता है गाइस, एडेनिन होता है, थायमिन होता है, ठीक है। ये जो है एडेनिन है, ये थायमिन है, और ये जो है ग्वानिन है, और ये जो है साइटोसाइन है, ठीक है। हमें एडेनिन जो है हमेशा थायमिन के साथ और ग्वानिन हमेशा साइटोसिन के साथ जो है जुड़ता है, ठीक है। और ये दोनों जो है आपस में ट्रिपल बॉन्ड द्वारा पेयर रहेंगे, जुड़े रहेंगे, और ये दोनों जो है आपस में डबल बॉन्ड द्वारा जुड़े रहेंगे, ठीक है। इनसे जुड़ा रहेगा सल्फर और इनसे जुड़ा रहेगा फास्फोरस, ठीक है गाइस। और जैसे कि इधर का देखिए ये dna का लास्ट छोर है इस वाले स्ट्रैंड का, इधर है थ्री प्राइम, है ना, तो फिर इधर का जो एंड वाला रहेगा वो क्या रहेगा, फाइव प्राइम, ठीक है। उसी प्रकार अगर इधर एंड रहेगा फाइव प्राइम तो इधर रहेगा थ्री प्राइम, ठीक है, इस थ्री डैश इधर रहेगा फाइव फाइव डैश, इधर रहेगा थ्री डैश तो फिर इधर रहेगा फाइव डैश, ठीक है तो फिर इस प्रकार से जो है DNA का जो स्ट्रक्चर है वो रहता है। आप इस वाले स्ट्रक्चर को भी बना सकते हैं, लेकिन मैं कहूँ तो फिर इस वाले स्ट्रक्चर को आप बना सकते हैं। बनाने में आसानी भी है, प्लस याद करने में भी जो है आसानी है, और सामने वाला समझ जाएगा कि DNA में क्या क्या होता है, ठीक है। तो फिर ये सारा कुछ जो है आप लोग अच्छे से देख लेंगे। तो फिर चलिए देखते हैं आगे नोट्स की ओर बढ़ते हैं। आगे देख लेते हैं गाइस, फर्स्ट देखते हैं DNA के प्रत्येक अणु में दो पॉलीन्यूक्लियोटाइडिक स्ट्रैंड होते हैं, जो कि मैंने आप लोगों को बताया है ना, दो स्ट्रैंड था जो कि एक दूसरे से सर्पिलवत कुंडली कुंडलीवत संरचना का निर्माण करते हैं, और दोनों एक दूसरे से सर्पिलावत है ना, ऐसे ऐसे घुमावदार जुड़े हुए थे, उसी को जो है सर्पिलवत कुंडलीवत संरचना कहते हैं, ठीक है। तो फिर ये हमने देख लिया है डायग्राम में। आगे देखते हैं, सेकंड देखते हैं, प्रत्येक DNA में उपस्थित दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइडिक पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स की श्रृंखलाएं अशाखित होती है, ठीक है। चलिए डायग्राम एक बार और देख लीजिए, यहाँ पे कोई शाखित है क्या? ये जो DNA है, ये जो पॉलीन्यूक्लियोटाइडिक स्ट्रैंड है, है ना, पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स स्ट्रैंड, ये कहीं से इधर और निकला हुआ है क्या? नहीं निकला है ना, तो फिर ये जो है अशाखित है। थर्ड देखते हैं, DNA की दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स श्रृंखलाएं आपस में प्रति समानांतर होती है, यानी एक श्रृंखला का थ्री डैश सिरा दूसरी श्रृंखला के फाइव डैश फाइव डैश सिरे के पास होता है, ठीक है, जो कि मैंने आप लोगों को डायग्राम में भी दिखाया। तो फिर उसको क्या बोलते हैं, प्रति समानांतर बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि इस वाले इस इधर एक स्ट्रैंड है, इधर एक स्ट्रैंड है, तो फिर इस स्ट्रैंड का थ्री प्राइम इधर रहेगा, तो फिर इसका जो है फाइव प्राइम रहेगा। उसी प्रकार इसका इधर फाइव प्राइम रहेगा, तो इसका इधर थ्री प्राइम रहेगा, ठीक है। इस तो फिर वही लिखा है, उसको जो है प्रति समानांतर कहते हैं। आगे देखते हैं, दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स श्रृंखलाएं आपस में हाइड्रोजन बंध द्वारा जुड़ी रहती है, और ये जो दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स श्रृंखलाएं हैं गाइस, ये आपस में जो है हाइड्रोजन बॉन्ड द्वारा जुड़े रहते हैं। ये देखिए ये क्या है, ये हाइड्रोजन बॉन्ड, हाइड्रोजन बंध है, ठीक है। आगे देखते हैं गाइस, न्यूक्लियोटाइड्स आपस में फास्फोडाइएस्टर बंध के द्वारा जुड़कर पॉलीन्यूक्लियोटाइडिक श्रृंखला निर्मित करते हैं, ठीक है। जो पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स की जो श्रृंखला है, है ना, वो तो जो है हाइड्रोजन बंध द्वारा जुड़े रहते हैं, लेकिन जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं वो जो है फास्फोडाइएस्टर बंध के द्वारा जुड़े रहते हैं, ठीक है। दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स श्रृंखला में स्थित नाइट्रोजनस क्षारक युग्मित होकर सीढ़ीनुमा दंडों के रूप में दोनों श्रृंखलाओं के मध्य में व्यवस्थित होते हैं, ठीक है। इस क्या लिखा है, दोनों जो दोनों स्ट्रैंड है, है ना, उनके बीच जो है नाइट्रोजनस क्षार होते हैं, जैसे कि एडेनिन, ग्वानिन, थाइमिन, मैंने आप लोगों को बताया है ना, ये जो है आपस में जुड़ जाएंगे और किस प्रकार बना लेंगे संरचना, सीढ़ीनुमा संरचना बना लेंगे।
यहाँ पे देखिए ये जो है नाइट्रोजनस क्षार जो है आपस में जुड़ रहे हैं और कैसे सीढ़ी नुमा रचना बना रहे हैं। देखिए एक दूसरे से ये सीढ़ी नुमा संरचना बन गया है ना, ये जो है आपस में जुड़ करके। आगे देखते हैं, युग्मन के क्रम में एडेनिन हमेशा थाइमिन के साथ पेयर करता है, जबकि ग्वानिन हमेशा साइटोसाइन के साथ पेयर करता है। यह युग्मन दोनों के साथ मध्य सॉरी दोनों के मध्य हाइड्रोजन बंध के कारण होता है। ठीक है गाइस, तो फिर मैंने आप लोगों को डायग्राम बताते दिखाते हुए भी बताया था कि जो एडेनिन है वो हमेशा थाइमिन के साथ, ग्वानिन हमेशा साइटोसाइन के साथ पेयर करता है और इन दोनों के मध्य जो है हाइड्रोजन बंध होता है। ठीक है गाइस, आगे देखते हैं गाइस, एडेनिन तथा थाइमिन के बीच पेयर दोनों के मध्य हाइड्रोजन बंध के कारण होता है। सॉरी गाइस, यहाँ पे क्या आएगा, एडेनिन तथा थाइमिन के बीच पेयर दो हाइड्रोजन बंध के कारण पेयर होता है। ठीक है गाइस, एडेनिन तथा थाइमिन के बीच दो हाइड्रोजन बंध होता है, जो कि मैंने आप लोगों को डायग्राम में भी बताया है ना। और जबकि साइटोसाइन तथा ग्वानिन के मध्य युग्मन तीन हाइड्रोजन बंध के कारण होता है। ठीक है, इस यहाँ पे दो आएगा, मेरे से मिस्टेक हो गया है। दो हाइड्रोजन बंध के कारण पेयर होता है, जबकि साइटोसाइन और ग्वानिन के मध्य जो है तीन हाइड्रोजन बंध होने के कारण युग्मन होता है। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे देखते हैं, प्रत्येक जीव या जाति के DNA में न्यूक्लियोटाइड्स का एक निश्चित एक निश्चित एवं विशिष्ट क्रम होता है। ठीक है गाइस, आगे देखते हैं, ए डबल बॉन्ड टी एवं जी ट्रिपल बॉन्ड सी तथा A double bond T C triple bond G का अनुपात प्रत्येक जाति के लिए स्थिर होता है। ठीक है, इस प्रत्येक जाति में इनका जो अनुपात है वो स्थिर रहेगा। ठीक है, DNA की दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड्स श्रृंखलाओं के मिलने से बनी एक कुंडलिनी की लंबाई चौंतीस एंगस्ट्रॉम होता है। ठीक है गाइस, थर्टी फोर एंगस्ट्रॉम होता है, अर्थात एक कुंडलिनी का जो लंबाई रहेगा वो कितना रहेगा, थर्टी फोर एंगस्ट्रॉम जो है रहेगा। चलिए डायग्राम में देख लेते हैं। एक कुंडलिनी बोला है, है ना, तो फिर यहाँ से देखिए, यहाँ से इधर का घुमाव है, लेकिन यहाँ से जो है यहाँ तक का घुमाव है, तो फिर इतना कितना है, एक कुंडलिनी है ना, एक घुमाव या फिर एक हेलिक्स, तो फिर इतना का जो लंबाई है गाइस वो थर्टी फोर एंगस्ट्रॉम होता है। और हेलिक्स की जो चौड़ाई है गाइस वो भी देख लीजिए, ये ये होता है बीस एंगस्ट्रॉम। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आगे देखते हैं, प्रत्येक हेलिक्स का व्यास ट्वेंटी एंगस्ट्रॉम होता है, जो कि मैंने आप लोगों को बताया है ना, मैंने चौड़ाई बोल दिया था शायद, है ना, तो फिर ये व्यास जो है ट्वेंटी एंगस्ट्रॉम होता है। ठीक है, इस अब चलिए देख लेते हैं टाइप्स ऑफ DNA. DNA के प्रकार देख लेते हैं। DNA निम्नलिखित प्रकार के होते हैं। पहला है ए डी_एन_ए, यह एक द्विसूत्री जो कि डबल स्ट्रैंडेड है ना, दो इसमें भी स्ट्रैंड होता है, द्विसूत्री DNA है, जिसकी कुंडलिनी में कुल 11 क्षारक युग्म या न्यूक्लियोटाइड्स पाए जाते हैं और इसकी कुंडलिनी में जो है इस 11 क्षारक या न्यूक्लियोटाइड्स जो है पाए जाते हैं। इसका निर्माण बी डी एन ए के डिहाइड्रेशन से होता है और ये जो ए डी एन ए है गाइस उसका निर्माण जो है इस वाले बी डी एन ए के डिहाइड्रेशन से जो है होता है। अब चलिए बी डी एन ए देख लेते हैं। देखते हैं यह भी डबल स्ट्रैंडेड DNA होता है। इसके प्रत्येक मोड पे है ना, टर्न में जो है दस क्षारक पाए जाते हैं। वाटसन एवं क्रिक द्वारा वर्णित DNA वास्तव में बी डी एन ए है। ठीक है गाइस, तो फिर वाटसन और क्रिक का जो DNA मॉडल है ना वो वास्तव में जो है बी डी एन ए होता है और इसमें कितने क्षारक होते हैं, दस क्षारक होते हैं। तो फिर आपको याद रखना है कि ए डी एन ए में कितने क्षारक होते हैं, बी डी एन ए में कितने क्षारक, सी डी ये सॉरी सी और जेड डी एन ए में कितने कितने क्षारक होते हैं वो जो है आपको याद रखना है। ठीक है, साथ ही गाइस आपको ये भी याद रखना है कि जो वाटसन एवं क्रिक ने जो मॉडल प्रस्तुत किया है वो वास्तव में बी डी एन ए है, है ना। तो फिर कई बार आता है कि जो एग्जाम में कई बार आता है कि बी डी एन ए का वर्णन कीजिए, है ना। तो फिर हम लोग जो है वहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ पर तो बी डी एन ए पूछा है लेकिन मैं तो DNA पढ़ के आया हूँ, है ना। तो फिर वहाँ पर जो है कंफ्यूज नहीं होंगे, वाटसन एवं क्रिक का पढ़ के आया हूँ ऐसा नहीं हो, होता है ना। अगर बी डी एन ए पूछा है तो भी जो मैंने अभी आप लोगों को बताया वही बताना है। वाटसन क्रिक द्वारा वर्णित DNA मॉडल पूछेगा तो भी जो है आपको अभी जो मैंने बताया वही ही लिखना है। ठीक है गाइस, कंफ्यूज नहीं होंगे। बी डी एन ए और वाटसन द्वारा वाटसन क्रिक द्वारा वर्णित DNA सेम ही है। ठीक है, अब चलिए आगे देखते हैं, सी डी एन ए देख लेते हैं। यह भी दक्षिणावर्ती द्विसूत्री DNA होता है। यह भी DNA जो है द्विसूत्री होता है लेकिन दक्षिणावर्त होता है। ठीक है, जिसके प्रत्येक कुंडलिनी में 9.33 क्षारक युग्म जो है पाए जाते हैं। ठीक है, तो फिर ये हो गया C D N A. Z D Z D N A देख लेते हैं। यह वामावर्त होता है ना, लेफ्ट हैंडेड होता है और ये भी जो है द्विसूत्री होता है। इसके प्रत्येक टर्न पर जो है बारह क्षारक युग्म जो है पाए जाते हैं। ठीक है, तो फिर ये हो गया DNA के प्रकार A B C D sorry Z है ना, ए बी सी और जेड। फोर्थ देखते हैं गाइस DNA के कार्य, फंक्शन ऑफ DNA. DNA यदि न्यूक्लिक अम्ल के रूप में उपस्थित है तो अनुवांशिक पदार्थ के रूप में जो है कार्य करता है। ठीक है, इस यदि DNA जो है न्यूक्लिक अम्ल के अम्ल के रूप में रहेगा तो फिर वो जो है अनुवांशिक पदार्थ के रूप में कार्य करेगा, अर्थात किसी भी लक्षण को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ले जाने का कार्य जो है DNA करेगा। साथ ही देखते हैं DNA से आरएनए का निर्माण होता है। यह प्रत्यक्ष रूप से प्रोटीन संश्लेषण को निर्धारित करता है। ठीक है, इस आगे चल के जो है अनुलेखन और अनुवादन पढ़ेंगे, है ना हम लोग। तो फिर उसमें जो है DNA से जो है एमआरएनए, फिर एमआरएनए से प्रोटीन वगैरह का फॉर्मेशन होता है ना। तो फिर इस प्रकार से जो है DNA प्रोटीन संश्लेषण में भी जो है भाग लेता है। ठीक है, तो फिर वही लिखा है, यह प्रत्यक्ष रूप से प्रोटीन संश्लेषण को भी जो है निर्धारित करता है। ठीक है, यह केंद्रक के जो है मुख्य घटक होते हैं। और ये जो DNA है गाइस वो कहाँ पर होता है, कि सेल में होता है, लेकिन सेल के किस पार्ट में होता है, न्यूक्लियस में होता है ना। तो फिर ये जो DNA है गाइस वो केंद्रक का मुख्य घटक होता है। तो फिर ये हो गया गाइस हमारा DNA. क्या क्या देखा, पहला तो इसका हमने न्यूक्लिक अम्ल देखा है ना, फिर इसका स्ट्रक्चर देखा, फिर टाइप्स देखा, फिर उसका फंक्शन देखा। तो फिर गाइस I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल हुआ है। अगर हुआ है तो फिर प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, दोस्तों में भी शेयर करेंगे ताकि उनका भी फ़ायदा हो। और thank you guys.